नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज मकर संक्रांति, बाबा पर चढ़ेगा तिल, लगेगा खिचड़ी का भोग। देवघर में मकर संक्रांति का त्यौहार सोमवार को मनाया जाएगा। बाबा बैद्यनाथ की सरदारी पूजा के दौरान पुजारी की ओर से बाबा पर तिल का लड्डू अर्पित कर त्यौहार की शुरुआत होगी। साथ ही परंपरा के अनुसार बाबा मंदिर में पौष मास शुक्ल पक्ष की मकर संक्रांति से लेकर माघ मास शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को कुंभ संक्रांति तक यानी पूरे एक महीने तक बाबा को तिल का लड्डू व खिचड़ी का भोग लगाया जाएगा। इस साल भी पुण्यकाल 15 जनवरी की सुबह सात बजकर सोलह मिनट में प्रवेश करेगा, जिस कारण मंदिर स्टेट की ओर से 15 जनवरी को मकर संक्रांति मनाने की घोषणा की गई है। पुरोहित बबलू सिंगारी ने बताया है कि सोमवार 15 जनवरी को मकर संक्रांति सुबह लगभग सात बजकर सोलह मिनट से प्रारंभ होगा, जो दिन भर रहेगा। उन्होंने कहा है कि मकर संक्रांति पर सोमवार की सुबह नदी व सरोवर में स्नान कर सत्यनारायण कथा सुनने, साथ ही तिल वस्त्र दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। मकर संक्रांति से लेकर एक महीने तक मंदिर स्टेट की ओर से बाबा को विधि विधान पूर्वक खिचड़ी व तिल के लड्डू का भोग अर्पित किया जाएगा। सीएम को मिले समन पर बोले मंत्री मिथिलेश ठाकुर, हमें इसकी आदत हो चुकी है। सीएम हेमंत सोरेन को ईडी ने आठवां समन भेजा है और इसके माध्यम से सीएम को एक बार फिर से पूछताछ का समय बताने के लिए दो दिनों की मोहलत दी गई है। अब की बार ईडी ने कहा है कि अगर सीएम समन के लिए नहीं आते हैं तो ईडी खुद मजबूर होकर आएगी। ऐसे में इसके बाद से एक बार फिर से राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई है। इस पर अब कांग्रेस कोटे से मंत्री मिथिलेश ठाकुर का बयान सामने आया है। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने पूरे मामले पर कहा है कि यहाँ सारा कुछ पूरे तरीके से सीक्रेट होता है। पहले से पटकथा लिखी जा चुकी है कि कैसे कैसे सरकार को परेशान करना है, क्योंकि भाजपा विकास के मामले पर बात नहीं कर सकती। अब तक बीजेपी ने सिर्फ राज्य को पीछे धकेलने का काम किया है। बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर अपना बयान दर्ज कराने के लिए पाँच दिनों सोलह से लेकर बीस जनवरी तक का समय दिया है। मकर संक्रांति पर रांची में नमो पतंग उत्सव। मकर संक्रांति के अवसर पर रांची के सांसद संजय सेठ द्वारा ओटीसी मैदान हेहल में भव्य नमो पतंग उत्सव का आयोजन किया गया। पतंग उत्सव में बड़ी संख्या में बच्चे सहित महिला एवं पुरुषों ने पतंग उड़ाकर इस उत्सव का आनंद लिया। पिछले 16 वर्षों से लगातार नमो पतंग उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। सांसद संजय सेठ ने कहा है कि आज के बच्चों की दुनिया और दोस्ती मोबाइल तक सीमित होकर रह गई है। आज के बच्चे अपनी संस्कृति को जाने, इसलिए इस तरह के आयोजन किए जाते हैं। अपनी सनातनी संस्कृति के बारे में आज के बच्चों को बताने की ज़रूरत है। लोगों के बीच चूड़ा गुड़ का वितरण करने के बाद इस मौके पर सर्वश्रेष्ठ पतंगबाज को सांसद संजय सेठ के द्वारा पुरस्कृत भी किया गया है।
ईडी ने एक साथ तीस लोगों को भेजा समन। Jharkhand में अवैध खनन केस में ईडी की जांच जारी है। इस मामले में अब ईडी ने जांच का दायरा बढ़ा दिया है। जांच की कड़ी को आगे बढ़ाने के लिए ईडी ने एक साथ तीस लोगों को समन किया है। बता दें, सत्रह जनवरी से यह पूछताछ शुरू होगी। मालूम हो कि तीन जनवरी को रांची, साहेबगंज और अन्य जगहों पर ईडी ने छापा मारा था। इस छापेमारी में साहेबगंज में कन्हैया खोदानिया नाम के शख्स के ठिकानों से कई दस्तावेज ईडी के हाथ लगे थे। साथ ही तीस बैंक खाते भी मिले थे। इससे ईडी को शक है कि अवैध खनन के पैसे को विभिन्न खातों में ट्रांसफर किया जाता था। अब ईडी इसका जवाब खुद बैंक खाता धारकों से पूछना चाहती है, इसलिए एक साथ तीस लोगों को समन किया है। Jharkhand ओलंपियाड का परिणाम जारी, चयनित हुए चौदह सौ नवासी छात्र। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने Jharkhand राज्य ओलंपियाड 2023 के पहले चरण की परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। इस परीक्षा में कुल चौदह सौ नवासी विद्यार्थी दूसरे चरण की परीक्षा के लिए योग्य घोषित कर दिए गए हैं। दूसरे चरण की परीक्षा उनतीस से तीस जनवरी को संभावित है। बता दें, Jharkhand ओलंपियाड की पहले चरण की परीक्षा 17 से 19 दिसंबर तक जेसीईआरटी द्वारा निर्धारित केंद्रों पर हुई थी। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा सात, आठ एवं नौ के विद्यार्थी के लिए यह परीक्षा पाँच विषयों अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान तथा सामान्य अध्ययन की अलग अलग ली गई थी। विद्यार्थी एक या एक से अधिक विषयों की परीक्षा में भाग लिए थे। जेसीईआरटी ने इस परीक्षा का परिणाम जारी करते हुए विषयवार, कक्षावार तथा जिलावार प्रथम तीन स्थान प्राप्त करने वाले कुल चौदह सौ नवासी विद्यार्थियों को दूसरे चरण की आयोजित होने वाली परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति प्रदान की है। अनुदान से वंचित 48 इंटर कॉलेजों और स्कूलों की अपील खारिज। पिछले वर्ष अनुदान से वंचित वित्त रहित इंटर कॉलेजों, विद्यालयों एवं मदरसों की अपील पर सुनवाई हुई है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार की अध्यक्षता में गठित कमेटी ने इन विद्यालयों एवं कॉलेजों की अपील तथा उपायुक्तों एवं जिला शिक्षा पदाधिकारियों की रिपोर्ट की समीक्षा की। समीक्षा के बाद कमेटी ने नब्बे कॉलेजों और विद्यालयों को अनुदान देने की अनुशंसा की है, जबकि अड़तालीस संस्थानों के अपील अस्वीकृत कर दिए गए हैं। इन्हें अनुदान नहीं मिलेगा। जिन संस्थानों के अनुदान अस्वीकृत किए गए हैं, उनमें कई के अपील पर विचार ही नहीं किया गया है। बता दें, विभागीय कमेटी ही हाल ही में हुई बैठक में अनुदान से वंचित सभी इंटर कॉलेजों, विद्यालयों, मदरसों तथा संस्कृत विद्यालयों की अपील की समीक्षा की गई। आदिवासी वोटरों को लुभाने के लिए बीजेपी ने बनाई रणनीति। रांची में 11 फरवरी को भारतीय जनता पार्टी की ओर से देश भर के जनजाति समाज के लोगों का सम्मेलन प्रस्तावित है। इस विशाल जनजाति सम्मेलन के लिए भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा पूर्वोत्तर राज्य के मोर्चा के पदाधिकारियों एवं प्रदेश मोर्चा के पदाधिकारियों के साथ बैठक शनिवार को हुई। बैठक में मुख्य रूप से भाजपा राष्ट्रीय महामंत्री एवं एसटी मोर्चा के राष्ट्रीय प्रभारी राधा मोहन दास अग्रवाल, प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, एसटी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राज्यसभा सांसद समीर उरांव, संगठन महामंत्री करमवीर सिंह, मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष शिवशंकर उपस्थित थे।
बैठक के बाद प्रेस को संबोधित करते हुए राष्ट्रीय महामंत्री मोर्चा एवं राष्ट्रीय प्रभारी राधा मोहन दास अग्रवाल ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आदिवासी समाज के लोगों के हृदय में बसते हैं। विश्वविद्यालयों में घट रही दिव्यांग विद्यार्थियों की संख्या। Jharkhand के विश्वविद्यालयों में दिव्यांग छात्र छात्राओं की संख्या घट रही है। वहीं जो नामांकित हैं वे भी पढ़ाई पूरी नहीं कर पा रहे। इधर पिछले तीन शैक्षणिक सत्र से भी नामांकन में कमी आई है। सत्र 2021-22 में 533 दिव्यांग छात्र छात्राओं का नामांकन हुआ था। वहीं 2022-23 में चार सौ चौहत्तर और 2023-24 में चार सौ बासठ दिव्यांग छात्र छात्राओं ने नामांकन लिया था। इससे पूर्व के सत्रों में अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण के अनुसार सात सौ इकहत्तर दिव्यांग विद्यार्थियों को राज्य के विभिन्न उच्चतर शिक्षण संस्थानों में नामांकन किया गया था। इसमें से केवल सतहत्तर विद्यार्थी ही अपने पाठ्यक्रम को सफलतापूर्वक पूरा कर सके। प्रसव के बाद डॉक्टर ने पेट में छोड़ दिए कपड़े, मामले की जांच जारी। खूंटी जिले के सदर अस्पताल स्थित मातृ शिशु अस्पताल में गर्भवती महिला का प्रसव कराने के बाद चिकित्सक डॉक्टर रेखा कुमारी द्वारा पीड़िता के गर्भ में ही कपड़ा छोड़कर सिलाई कर देने का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार खूंटी के भगत सिंह चौक के पास रहने वाले रितेश कुमार गुप्ता की पत्नी चिमनिया गुप्ता के पेट में दर्द होने पर टाटा मेन हॉस्पिटल अस्पताल में उसका इलाज कराने पर पता चला है कि पेट में डॉक्टर ने कपड़ा छोड़ दिया है। टीएमएच के चिकित्सक ने पीड़िता चिन्मय गुप्ता के पेट से कपड़ा निकाला है। चिन्मय गुप्ता का खूंटी के सदर अस्पताल के मातृ शिशु अस्पताल में प्रसव हुआ था। रितेश कुमार गुप्ता ने बताया है कि उसकी पत्नी प्रसव पीड़ा को लेकर उससे अपनी पत्नी चिन्मय गुप्ता को 29 नवंबर 2023 को सदर अस्पताल के मातृ शिशु अस्पताल में भर्ती कराया था। अपनी सेहत ठीक करने के लिए देश का भ्रमण कर रहे हैं राहुल गांधी। बाबूलाल मरांडी। Jharkhand में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नमो नव मतदाता अभियान का शुभारंभ रविवार को प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने साहेबगंज जिले के स्थानीय परिषद में टोल फ्री नंबर जारी कर की है। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी लोकतंत्र के बचाव के लिए नहीं, अपनी सेहत ठीक करने के लिए देश का भ्रमण कर रहे हैं। इस मौके पर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Jharkhand में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, इसको लेकर राज्य में 50 लाख नए मतदाता बनाए गए हैं। प्रधानमंत्री के इस अभियान से Jharkhand में यह प्रयास है कि इक्यासी विधानसभा में तीन लाख नए मतदाता जुड़े। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मतदाता दिवस पर 25 जनवरी को प्रधानमंत्री देश के 5000 स्थानों पर नए एक करोड़ से अधिक नए मतदाताओं से सीधा संवाद करेंगे। Jharkhand में मैट्रिक इंटर के समकक्ष होगा आईटीआई का सर्टिफिकेट। राज्य में आईटीआई के आईटीआई के सर्टिफिकेट को मैट्रिक इंटर के समकक्ष मान्यता दी जाएगी। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इस आशय का प्रस्ताव तैयार किया है। विभाग के प्रस्ताव के अनुसार दसवीं से पहले व दसवीं के बाद आईटीआई में नामांकन लेने वाले विद्यार्थियों के दसवीं व बारहवीं की भाषा विषय की परीक्षा Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा ली जाएगी।
विभाग द्वारा इस संबंध में देश के अन्य राज्यों के प्रावधान का अध्ययन किया गया है। देश के अलग अलग राज्यों में आईटीआई के सर्टिफिकेट को दसवीं, बारहवीं के समकक्ष मान्यता दी गई है। विभाग ने गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, बिहार के नियमावली का अध्ययन किया है। Jharkhand में आठ हज़ार छः सौ चौहत्तर बैंक खातों से हो रही ठगी। Jharkhand में साइबर अपराधी साढ़े आठ हज़ार से ज़्यादा बैंक खातों में ठगी की राशि ट्रांसफ़र कर रहे हैं। साइबर अपराधियों के मनी ट्रेल की जांच में यह खुलासा हुआ है। यह जानकारी सामने आने के बाद अब सीआईडी की साइबर क्राइम ब्रांच सभी छियासी सौ चौहत्तर खातों का डिटेल निकाल रही है। हालांकि इसमें से 2000 बैंक खाते को क्राइम ब्रांच में फ्रीज कर दिया गया है। सीआईडी क्राइम ब्रांच से मिली जानकारी के अनुसार साइबर अपराधियों ने सबसे अधिक एसबीआई में खाता खोले हैं। इसके बाद इंडियन बैंक और फिर बैंक ऑफ इंडिया में खाते खोले गए हैं। सीआईडी क्राइम ब्रांच की ओर से सभी खातों की जांच की जा रही है। जांच के बाद उन सभी खाता धारकों पर कार्रवाई की जाएगी। कोडरमा में वन विभाग जल्द खोलेगा गिद्धों के लिए रेस्तरां। वन विभाग ने गिद्धों के संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए कोडरमा में गिद्ध भोजनालय बनवाया है। यह जिले के तिलैया नगर परिषद के अंतर्गत गुमो में बनाया गया है। यहाँ गिद्धों को पशुओं के शव परोसे जाएंगे। इसको लेकर गौशाला और नगरपालिका के लिए प्रोटोकॉल बनाने की तैयारी की जा रही है। पशु शवों को गौशाला और नगरपालिका इलाके में लाया जाएगा, लेकिन इससे पूर्व यह सुनिश्चित किया जाएगा कि शव हानिकारक दवाओं से मुक्त है। प्रोटोकॉल तैयार होते ही रेस्तरां शुरू हो जाएगा। वन प्रमंडल पदाधिकारी सूरज कुमार सिंह ने कहा है कि गिद्ध रेस्तरां कोडरमा में गिद्धों की घटती आबादी को बढ़ाने का प्रयास है। Jharkhand में सड़क निर्माण में गड़बड़ी, ग्रामीणों ने दी आंदोलन की चेतावनी। Jharkhand के गढ़वा जिले के रमकंडा प्रखंड की बलीगढ़ पंचायत में मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत करीब 9 करोड़ की लागत से सड़क का निर्माण कराया जा रहा है। गोबरदाहा मुख्य पथ से कुशवार तेतरडी होते हुए होमिया तक बन रही सड़क के संवेदक विष्णु सिंह हैं। इनके द्वारा सड़क निर्माण में मनमानी की जा रही है और घटिया मटेरियल का उपयोग किया जा रहा है। इसके विरोध में शनिवार को चार गांवों के ग्रामीणों ने कुशवार गांव में बैठक की और आंदोलन की चेतावनी दी है। भारत ने न्यूजीलैंड को तीन एक से हराया। भारतीय महिला हॉकी टीम ने रविवार को यहां एफआईएच महिला ओलंपिक क्वालीफायर के अपने दूसरे पूल मैच में शानदार प्रदर्शन से न्यूजीलैंड को तीन एक से हराकर पेरिस ओलंपिक का टिकट हासिल करने की उम्मीदों को जीवंत रखा है। शनिवार को जारी विश्व रैंकिंग में एक पायदान नीचे सातवें स्थान पर खिसकने वाली भारतीय टीम की टूर्नामेंट में शुरुआत अच्छी नहीं रही और उसे पूल बी के पहले मैच में निचली रैंकिंग पर काबिज अमेरिका से जीरो एक से हार झेलनी पड़ी। बता दें, न्यूजीलैंड ने शनिवार को इटली पर तीन जीरो से आसान जीत दर्ज की थी, पर रविवार को भारतीय टीम पूरी तरह से बदली हुई दिखी।
अमेरिका से मिली हार को पीछे छोड़ते हुए भारतीय टीम ने ऑलराउंड प्रदर्शन किया और टर्फ के हर कोने का इस्तेमाल कर छोटे और तेज तर्रार पास से हमले किए। इक्यावन सौ दियों से जगमग होगा झारखंड का बगोदर। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर गिरिडीह जिले के बगोदर में भी भव्य तैयारी की जा रही है। हर किसी को इस ऐतिहासिक दिन का इंतजार है। बगोदर में कई कार्यक्रम का आयोजन होगा। गिरिडीह जिला का सबसे बड़े बस पड़ाव बगोदर में इक्यावन सौ दीपक जलाए जाएंगे। इस बाबत विश्व हिंदू परिषद के विवेक भगत ने बताया है कि 22 जनवरी की शाम छः बजे दुर्गा शक्ति मंदिर में महाआरती होगी। इसके बाद प्रसाद का वितरण किया जाएगा। सात बजे संध्या में बस पड़ाव में इक्यावन सौ दिया जलाकर दीपोत्सव मनाया जाएगा। धनबाद की डॉक्टर नेहा ने बढ़ाया झारखंड का मान, फेलोशिप से हुई सम्मानित। धनबाद के कतरास में रहने वाली डॉक्टर नेहा प्रियदर्शनी ने चिकित्सा के क्षेत्र में कतरास के साथ साथ पूरे झारखंड का मान बढ़ाया है। हैदराबाद में आयोजित छियासठवें भारतीय प्रसूति एवं स्त्री रोग कांग्रेस में कतरास की स्त्री एवं प्रसूति एवं आईवीएफ विशेषज्ञ डॉक्टर नेहा प्रियदर्शनी को फेलोशिप से सम्मानित किया गया। कतरास के प्रसिद्ध स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर शिवानी झा और बियाडा के पूर्व चेयरमैन विजय कुमार झा की पुत्री हैं। इस सेमिनार का आयोजन डॉक्टर पारुल कोटवाला की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। झारखंड मौसम। कड़ाके की ठंड के बीच झारखंड में मौसम का मिजाज बदल सकता है। मकर संक्रांति पर सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान साफ रहने की संभावना है। 15 जनवरी को कोहरे को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके बाद राज्य के कई जिलों में बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग की माने तो 17 और 18 जनवरी को पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा व सरायकेला, रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज जिले में कहीं कहीं हल्के दर्जे की बारिश हो सकती है। वहीं 15 और 16 जनवरी की सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। मौसम शुष्क रहेगा। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अनुसार राज्य के उत्तरी भाग में कहीं कहीं मध्य से घने कोहरे की संभावना है। उन्नीस व बीस जनवरी की सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। धन्यवाद।